Hello friends, welcome to your channel Catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो लेकर के आई हूँ, आप लोग में से बहुत सारे स्टूडेंट मुझे मैसेज कर रहे हैं कि वो आ, क्या UPTET का फॉर्म फिल करें, क्या वो CTET का फॉर्म फिल करें, आ, क्योंकि अभी भी कंफ्यूजन जो है आप लोगों में ये फैला हुआ है कि एग्जामिनेशन होने के बाद, यानी कि B.Ed 1st Year का एग्जामिनेशन होने के बाद, B.Ed 1st Year का रिजल्ट आने के बाद ही जो है आप लोग UPTET दे पाओगे या फिर CTET दे पाओगे। यही कंफ्यूजन है। इसमें मुझे बहुत सारे मैसेजेस आए हुए हैं कि मैम मैं UPTET का फॉर्म तभी फिल कर पाऊंगी जब जो है मेरा एग्जामिनेशन का जो है रिजल्ट निकल जाएगा, B.Ed 1st Year का रिजल्ट निकल जाएगा, ऐसा बहुत सारे लोग मुझे बोल रहे हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस के कंफ्यूजन को आज मैं इस वीडियो में आपको दूर करने वाली हूँ, विथ प्रूफ दूर करने वाली हूँ। और प्लीज़ ये अच्छी तरीके से अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि आप कौन सा फॉर्म फिल कर सकते हैं, कौन सा नहीं कर सकते हैं। विथ प्रूफ समझिए, किसी के कहने में मत जाइए, ऐसा ना हो कि किसी और के कहने के चक्कर में आपका एक साल और दो साल ऐसे ही लॉस हो जाए। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। CTET 2022 का अगर पेड क्लास आपको चाहिए तो जो नंबर दिया गया है उस पर आप जो है मैसेज या कॉल कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। क्लासेस सिक्सटीन ऑफ अगस्त से स्टार्ट हो चुकी है। चलिए मैं बता दूं, सबसे पहले एनसीटीई का जो है आप लोगों को देखना है, ये आ, जो आ, बोल सकते हो कि नया रूल बन करके आया। डेट है 4 अगस्त 2022। 4 अगस्त 2022 को बहुत ही क्लियर शब्दों में जो है एनसीटीई ने बता दिया कि सुप्रीम कोर्ट ने परसुइंग वर्ड का जो है मीनिंग बताया है। एंड परसुइंग वर्ड मीन्स होता है कि कोई भी स्टूडेंट जो कि किसी भी टीचर ट्रेनिंग कोर्स में एडमिशन ले चुका है, एडमिट हो चुका है, वो स्टूडेंट जो है, वो बच्चा जो है एलिजिबल होगा किसी भी टेट या CTET का फॉर्म फिल करने के लिए। अब UPTET तो भाई आ, इंडिया से बाहर है नहीं, तो UPTET हो, CTET हो, रीट हो या बी टेट हो, जे टेट हो, कोई भी एग्जामिनेशन हो, उसका फॉर्म फिल करने के लिए जो है कोई भी स्टूडेंट जिसने कि टीचर ट्रेनिंग कोर्स में एडमिशन लिया, टीचर ट्रेनिंग कोर्स से यहाँ पे मतलब हो जाता है चाहे B.Ed होगा आपका, डीएलएड होगा, बीटीसी है, जेबीटी है, कोई भी उसमें आपने अगर एडमिशन ले लिया है तो उसी टाइम से आप लोग जो है उस UPTET का या CTET का या उस पर्टिकुलर राज्य का जो है टेट का एग्जामिनेशन का फॉर्म फिल कर सकते हो और उसको क्लियर कर सकते हो। क्लियर करोगे तो वो वैलिड होगा। क्लियर इस नोटिस में लिखा हुआ है। इसमें आप लोगों को दूसरे से पूछने की जरूरत ही नहीं है। दूसरा कोई अगर आपको मिसगाइड कर रहा है, मे बी उसके पास वो नॉलेज नहीं है, तो अगर आप मिसगाइड हो रहे हो तो आपका लॉस होगा, उसका कुछ भी लॉस नहीं होने वाला है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियर वे में जो बोला गया परसुइंग वर्ड का मीनिंग, परसुइंग मीन्स होता है undergoing and of proceeding further, therefore a candidate a candidate who has been admitted in any of the TTC and undergoing the teacher training course can be said to be pursuing such training course and shall be eligible, ध्यान से देखिए, shall be eligible to appear in TET examination irrespective of the fact whatever by the last date specified for filling up the online form for TET examination. Clear way में लिखा है, अगर आपने एडमिशन लिया हुआ है टीटीसी कोर्स में तो आप डेफिनेटली जो है टेट का या ctet का फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब टेट में तो UPTET आता है ना, तो यहाँ पे फिर आपको दूसरे से पूछने की क्या जरूरत है, कंफ्यूजन होने की, कंफ्यूज होने की क्या जरूरत है। यहाँ पे एक और यहाँ पढ़ सकते हो, क्लियरली बोला, it is clear from the order pass by honourable Supreme Court of India that a candidate who has been admitted in any of the TTC and undergoing the teacher training course uh, can be said to pursuing uh, to be pursuing such better uh, such teacher training course and a fair reading of course 5.2 of the NCD guidelines. और वो जो है who has been TTC and pursuing, तो pursuing का मतलब बता दिया गया है और वो जो है he और she can appear in TET examination. TET examination लिखा हुआ है, तो अब आप लोगों को कोई कंफ्यूजन नहीं है। तो UPTET कोई भाई यहाँ से बाहर का नहीं है कि UPTET नहीं भर सकते और कोई बोल दिया आपको और आप मान लिए हो। प्लीज अपने नॉलेज को थोड़ा सा बढ़ाइए और जो आया है अपडेशन उससे आप अपने आप को अपडेट कीजिए। अगर कोई आपको इस तरह से गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है तो उनको भी करेक्ट कीजिए एंड अपना जो डिसीजन लेना है आप लीजिए। I hope कि आज के इस वीडियो के बाद से आप लोगों में ये कंफ्यूजन नहीं रहेगा एंड आप लोग अगर फॉर्म फिल करना चाहते हो तो डेफिनेटली करो एंड मैं तो सजेस्ट करूंगी करो ही, जिससे कि आपको एक्सपीरियंस हो एंड आप एक जो है कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन क्लियर कर लो। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.